हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ T20 सीरीज के आखिरी मैच में Hat-Trick विकेट लेकर इतिहास रचने वाले तेज गेंदबाज Deepak Chahar ने इसके ठीक दो दिन बाद मैदान पर एक बार फिर कमाल कर दिया था। Syed Mushtaq Ali T trophy में विदर्भ के खिलाफ मात्र छह गेंदों पर दीपक ने चार विकेट लिए थे, लेकिन इस मैच में वह तीन दिन में अपनी दूसरी Hat-Trick लेने से चूक गए। राजस्थान की ओर से खेलते हुए Deepak Chahar ने आखिरी की तीन सही गेंदों पर तीन विकेट लिए थे, बावजूद इसके वह Hat-Trick लेने से चूक गए। दरअसल चौथी गेंद पर विकेट हासिल करने के बाद दीपक ने एक वाइड गेंद कराई थी। इसके बाद आखिरी की दो गेंदों पर लगातार दो विकेट लिए, लेकिन दो विकेटों के बीच फेंकी गई वाइड गेंद की वजह से Deepak Chahar Hat-Trick से चूक गए। उन्होंने इस मैच में तीन ओवर की गेंदबाजी में 18 रन देकर चार विकेट लिए। दरअसल क्रिकेट नियम के मुताबिक अगर गेंदबाज लगातार तीन वैध गेंदों पर तीन विकेट लेता है तो ही उसे Hat-Trick माना जाएगा, लेकिन यहाँ Deepak Chahar ने एक वाइड गेंद कराई थी, जबकि क्रिकेट नियम की किताब में बल्लेबाज के बल्ले, पिच, गेंदबाज की गेंद, अंपायर के संकेत, मैदान पर खिलाड़ियों का व्यवहार, गेंद की साइज, बाउंड्री की लंबाई इत्यादि के बारे में विस्तार से बताया गया है, लेकिन इसमें Hat-Trick से संबंधित कोई आधिकारिक नियम नहीं है, जबकि वाइड गेंद के बारे में भी विस्तार से समझाया गया है। Hat-Trick को लेकर कोई आधिकारिक नियम नहीं है, इसलिए इस मामले को देखने का तरीका यह है कि गेंदबाज के पास वाइड गेंद पर भी Hat-Trick लेने का मौका होता है, लेकिन उस स्थिति में जब बल्लेबाज स्टंप आउट या फिर हिट विकेट हो जाए। अगर गेंदबाज इन दोनों में से किसी भी एक तरह से वाइड गेंद पर विकेट लेने में असफल रहा तो वह Hat-Trick का मौका गंवा देता है। दीपक के मामले में भी कुछ ऐसा ही हुआ है। वह वाइड गेंद पर स्टंप या फिर हिट विकेट कराने में नाकाम रहे। इससे पहले Deepak Chahar ने बांग्लादेश के खिलाफ Hat-Trick विकेट लेकर इतिहास रचा था। उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ मात्र सात रन देकर छह विकेट लिए थे। Deepak Chahar इसके साथ ही अंतर्राष्ट्रीय T20 cricket में Hat-Trick विकेट लेने वाले भारत के पहले गेंदबाज बन गए।